Join our paid courses BSc Mathematics semester 1 to 6 and part 1 to 3.
Hello students, आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल दियास कुमार में फिर से एक बार स्वागत है। और आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे sum and product of two polynomials. अगर आपको दो पॉलिनोमियल गिवन हो तो आप उसका किस प्रकार से सम फाइंड करेंगे और प्रोडक्ट, यानी कि आप किस प्रकार से एडिशन फाइंड करेंगे और किस प्रकार से आप मल्टीप्लिकेशन फाइंड करेंगे। तो देखिए, ये जो आप सम फाइंड करेंगे ना, सम बहुत आप इजी से फाइंड कर सकते हैं, और जो प्रोडक्ट होता है इसमें थोड़ा सा दिक्कत आता है, लेकिन सम आप बहुत ही इजीली फाइंड कर सकते हैं। तो चलिए बात कर लेते हैं। तो जैसे कि मान लीजिए हमारे पास एक पॉलिनोमियल है f of x, f of x हमारा है कुछ इस प्रकार से ए जीरो एक्स के पावर में zero plus a one x के पावर में one plus a two x के पावर में two plus dot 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 plus a n x के पावर में एन। बात समझ रहे हैं, ठीक है। और हमने दूसरा एक पॉलिनोमियल ले लिया जी ऑफ एक्स, और यह है हमारा बी जीरो एक्स के पावर में zero plus b one x के पावर में one plus b two x के पावर में two plus dot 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 plus b n x के पावर में एन। तो देखिए यहाँ पर डिग्री अगर आप सेम लेते हैं फिर भी चलेगा, अगर आप डिग्री सेम नहीं लेंगे फिर भी आप फाइंड कर सकते हैं सम को और प्रोडक्ट को। बात समझ रहे हैं। तो यहाँ से कोई मतलब नहीं है, लेकिन हमने यहाँ पर सेम लेके चला, यहाँ पर भी हमने एक्स के पावर में एन लेके चला, यहाँ पर भी हमने एक्स के पावर में एन लेके चला, तो उससे कोई मतलब नहीं है, आप जो लेके चलेंगे सब चलेगा, ठीक है। अब देखिए हमको क्या फाइंड करना है, सम। तो पहले हम लोग सम के ऊपर डिस्कस करते हैं कि आप सम किस प्रकार से फाइंड करेंगे। जैसे आपने एफ ऑफ एक्स और जी ऑफ एक्स का सम फाइंड करना है, f of x plus g of x, क्या फाइंड करेंगे आप, f of x plus g of x. तो यहाँ पर आपका, चलिए हम लोग इधर लिख देते हैं। तो यहाँ पर आपका एफ ऑफ एक्स क्या है, एफ ऑफ एक्स ये है आपका, यानी क्या है ए जीरो एक्स के पावर में zero plus a one x के पावर में one plus a two x के पावर में two plus dot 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 plus a n x के पावर में एन प्लस। अब जी ऑफ एक्स लिखना है, तो जी ऑफ एक्स ये है हमारा, चलिए लिखते हैं b zero plus b one x plus b two x square plus dot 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 plus b n x के पावर में एन, ये है। अगर इसका अगर हम लोग सम फाइंड करें तो देखिए एक्चुअल में यहाँ पर कुछ नहीं होता, जो कॉफिशिएंट होते हैं ना, जैसे एक्स जीरो का कोफिशिएंट क्या है, यहाँ पर ए जीरो है और यहाँ पर बी जीरो, बी जीरो यानी यहाँ पर इसको भी तो हम लोग एक्स के पावर में जीरो लिख सकते हैं। यहाँ पर एक्स जीरो का कोफिशिएंट क्या है, ए जीरो, तो यहाँ पर लिखेंगे ए जीरो, और यहाँ पर एक्स जीरो का कोफिशिएंट क्या है, बी जीरो, तो प्लस बी जीरो कर देंगे और बाहर में हम लोग एक्स के पावर में जीरो को लिख देते हैं प्लस। अब एक्स के पावर में वन का कोफिशिएंट यहाँ पर क्या है, ए वन है, तो ए वन लिख देंगे प्लस यहाँ पर x के पावर में वन का कोफिशिएंट क्या है, बी वन है, तो बी वन लिख देंगे और ये रहा आपका x प्लस। अब x के पावर में टू का कोफिशिएंट यहाँ पर है ए टू, तो यहाँ पर ए टू लिख देंगे और यहाँ पर x के पावर में टू का कोफिशिएंट है बी टू, तो यहाँ पर बी टू लिख देंगे और ये रहा आपका x square plus dot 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 plus क्या हो जाएगा, जैसे x के पावर में एन का कोफिशिएंट क्या है यहाँ पर ए एन है, तो ये ए एन हो गया और यहाँ पर x के पावर में एन का कोफिशिएंट क्या है बी एन, तो ये बी एन हो गया और साइड में आपका x के पावर में एन रह गया।
तो ये होता है हमारा सम, कि आप इस प्रकार से सम फाइंड करेंगे। देखिए सम फाइंड करना बहुत ही ईजिली है, ये आपको समझ में आ गया होगा। लेकिन अगर कहने का मतलब सर ये आपने किस प्रकार से कर दिया, आपने तो कुछ बताया नहीं। तो चलिए अगर आप सीखना चाहते हैं, अगर मैं अगर आपको ये ये जो चीज़ मैंने आपको बताया इसको अगर थोड़ा हम लोग लंबा करके चले जाए, देखिए हम लोग ऐसे कर सकते हैं। क्या है, ए जीरो इसको लिखते हैं हम लोग, इसको ए जीरो एक्स के पावर में zero plus A one x के पावर में one plus A two x के पावर में two plus dot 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 plus A n x के पावर में एन। देखिए बीच में यहाँ पर आपका प्लस दिया है तो प्लस आप लिख सकते हैं बी जीरो एक्स के पावर में zero plus B one x के पावर में one plus B two x के पावर में two plus dot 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 plus B n x के पावर में एन। ये तो चीज़ हमको है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर भी आपका x के पावर में जीरो है, यहाँ पर भी आपका x के पावर में जीरो है, तो हम यहाँ पर x के पावर में जीरो अगर कॉमन ले लिया तो बचेगा a zero plus b zero plus, यहाँ पर भी देखिए x के पावर में वन है, यहाँ पर भी x के पावर में वन है, तो यहाँ पर कॉमन ले लेते हैं तो बचा a one plus b one और x के पावर में वन प्लस। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं x के पावर में टू है, यहाँ पर भी x के पावर में टू है, तो हमने x के पावर में टू कॉमन ले लिया, ये रहा हमारा ए टू और ये रहा हमारा b two plus dot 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 plus, ये रहा हमारे x के पावर में एन, ये रहा हमारे x के पावर में एन, तो हमने यहाँ पर x के पावर में एन कॉमन ले लिया, तो यहाँ से बचा a a n plus b n. तो आप इस प्रकार से इस चीज़ को समझ सकते हैं। ये कैसे आया आप देखिए, यहाँ से ये कैसे आया, यहाँ से आया इस प्रकार से। तो f of x plus g of x, जब भी आपको सम करना है क्या करेंगे आप, कॉफिशिएंट, जो इसके कॉफिशिएंट्स होंगे खाली कॉफिशिएंट को आपको ऐड करना है। सबसे फर्स्ट आपका जो आपका फर्स्ट पॉलिनोमियल है, ये फर्स्ट पॉलिनोमियल है और ये आपका सेकंड पॉलिनोमियल है। तो आपको फर्स्ट पॉलिनोमियल का लेना है, जैसे इसका कोफिशिएंट ले रहे हैं एक्स के पावर में जीरो का, तो इधर भी हम लोग एक्स के पावर में जीरो का ही कोफिशिएंट लेंगे, दोनों का ऐड करेंगे, एक्स के पावर में जीरो रख देंगे। फिर इधर देखेंगे एक्स के पावर में वन, उसका जो कोफिशिएंट है उसको लेंगे। फिर सेकंड पॉलिनोमियल में हम लोग देखेंगे एक्स के पावर में वन का कोफिशिएंट क्या है, जैसे बी वन है, तो दोनों को लिख के ऐड कर देंगे। उसी प्रकार से हम लोग यहाँ करेंगे, यहाँ मतलब हर जगह पर हम लोग इसी प्रकार से काम करते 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 आगे बढ़ेंगे। बात समझ रहे हैं? तो चलिए हम लोग कुछ एग्जाम्पल लेते हैं और समझते हैं कि किस तरह से हमको करना है, ठीक है। मैं आपको दोनों बताऊंगा, पहला मैं जनरल मेथड बताऊंगा, फिर जो ये हमने अभी कॉन्सेप्ट पढ़ा इस कॉन्सेप्ट के आधार से भी हम लोग फाइंड करेंगे टू पॉलिनोमियल का सम। तो आप इसको फटाफट नोट डाउन कर लीजिए, फिर हम लोग आगे डिस्कस करते हैं। तो चलिए स्टूडेंट्स देखिए यहाँ पर हमारा एक एग्जाम्पल और ये एक एग्जाम्पल, यानी दो एग्जाम्पल है। तो चलिए यहाँ पर जो दोनों एग्जाम्पल है दोनों का हम लोग सम फाइंड करेंगे। तो किस प्रकार से फाइंड करेंगे देखिए आप, हमको क्या करना है, सम फाइंड करना। फर्स्ट का हम लोग फाइंड करते हैं, जैसे एफ ऑफ एक्स हमको गिवन है वन प्लस टू एक्स और जी ऑफ एक्स गिवन है minus two plus three x plus five x square. तो दोनों का सम करना है, यानी हम करेंगे f of x plus g of x. तो सबसे फर्स्ट हम लोग ऐसे ही मेथड से सॉल्व करते हैं, मतलब जनरली हम लोग इसको ऐड कर देते हैं। तो जनरली ऐड कैसे करेंगे, एफ ऑफ एक्स लिखेंगे तो एफ ऑफ एक्स क्या है, वन प्लस टू एक्स लिख दिया प्लस जी ऑफ एक्स। तो जी ऑफ एक्स ये है हमारा minus two plus three x plus five x का स्क्वायर। चलिए जनरली इसको ऐड कर देते हैं, तो one plus two x plus minus minus two plus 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 three x plus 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 five x square, ठीक है।
तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं, हो गया वन और ये माइनस टू, तो ये हो गया माइनस वन और ये plus two x plus three x plus five x और ये प्लस फाइव एक्स का स्क्वायर। तो ये हमने जनरली मेथड से इसको सॉल्व कर दिया। और जो अभी हमने और एक मेथड सीखा था, जो अभी हमने पढ़ा f of x plus g of x find करने का जो तरीका था, क्या तरीका था, कोएफिशिएंट लिखते हैं ना। तो पहले हम लोग x के पावर में जीरो का कोएफिशिएंट लिखते हैं, तो x के पावर में जीरो का कोएफिशिएंट देख लेते हैं। यहाँ पर इसका क्या है, वन है प्लस, और यहाँ पर क्या है, ये माइनस टू है, तो प्लस माइनस डायरेक्ट एक ही बार में माइनस टू ही लिख देते हैं, ठीक है। फिर प्लस होगा, अब हम लोग लिखेंगे x के कोएफिशिएंट को, तो x का कोएफिशिएंट देखना है, तो यहाँ पर x का कोएफिशिएंट टू है तो टू लिखेंगे, और यहाँ पर x का कोएफिशिएंट क्या है, थ्री है तो थ्री लिखेंगे, ठीक है, x का वाला हो गया। फिर क्या होता है, एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट, तो एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट देखना है, यहाँ पर एक्स स्क्वायर टर्म ही नहीं है, यानी एक्स स्क्वायर कोएफिशिएंट जीरो है, और यहाँ पर एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट कितना है, फाइव है, तो फाइव लिखेंगे, तो ये हो जाएगा वन माइनस टू, तो माइनस वन हो जाएगा, एक्स के पावर जीरो का वन तो छोड़ देते हैं, नहीं लिखते हैं, प्लस दो और तीन पाँच, पाँच एक्स हो गया, प्लस जीरो जोड़ पाँच तो पाँच एक्स स्क्वायर हो गया। तो आप देख सकते हैं यहाँ से भी वही आंसर आया, यहाँ से भी वही आंसर आया। तो आप जिस तरह से काम करेंगे आप कर सकते हैं। तो हमने फर्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व कर दिया। तो चलिए हम लोग आते हैं सेकंड क्वेश्चन में। सेकंड क्वेश्चन में यहाँ पर एफ ऑफ एक्स हमको गिवन है two plus five x plus three x square minus four x cube, और जी एक्स क्या है three plus four x minus x cube plus five x के पावर में फोर, इस प्रकार से गिवन है। तो मैंने आपसे कहा था कि देखिए यहाँ पर ऑर्डर थ्री, यहाँ पर इसका डिग्री थ्री है, इसका फोर है, तो इससे कोई मतलब नहीं है, जितना रहे जितना नहीं रहे। चलिए सॉल्व करते हैं, f of x plus g of x find करते हैं, f of x plus g of x. तो पहले हम लोग जनरल विधि से सॉल्व करते हैं, जैसे हमने पहले यहाँ पर किया, तो जो जो है सबको लिख देते हैं। तो two plus five x plus three x square minus four x cube, ठीक है, प्लस थ्री, चलिए ऐसे ही लिख देते हैं, अच्छा से लिख देते हैं, three plus four x minus x cube plus five x के पावर में फोर बराबर, यहाँ से क्या हो जाएगा, टू का टू प्लस का plus five x plus three x square minus four x cube, अब plus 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 three plus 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 four x plus minus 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 क्या है x cube plus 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 five x के पावर में फोर। चलिए सिंपल से ऐड कर देना है, दो और तीन पाँच, पाँच एक्स और चार एक्स नौ एक्स, ये देखिए स्क्वायर एक्स स्क्वायर वाला है जबकि क्यू वाला है, इस पर आपको सावधानी देखना है, ठीक है। तो ये plus three x as it is रह गया, अब ये माइनस फोर एक्स क्यू और माइनस एक्स क्यू हो गया minus five x cube plus, ये देखिए एक्स के पावर में फोर वाला एक ही है तो प्लस फाइव एक्स के पावर में फोर। तो यहाँ से हमने एक सॉल्व कर दिया इस प्रकार से। आप चाहे तो इसको सेकेंड मेथड से भी सॉल्व कर, कर सकते हैं जो मैंने आपको बताया था। पहले हम लोग क्या लिखते हैं, x के पावर में जीरो का कोएफिशिएंट। तो चलिए इस पर पहले आ जाते हैं, यहाँ पर x के पावर में जीरो क्या है, टू है और यहाँ पर थ्री है, तो यहाँ पर लिखेंगे टू प्लस थ्री प्लस, फिर किसका कोएफिशिएंट लिखते हैं, x के पावर में वन का कोएफिशिएंट। तो x के पावर में वन का कोएफिशिएंट देख लेते हैं, यहाँ पर फाइव है और यहाँ पर फोर है, तो five plus four, five plus four plus एक्स के पावर में वन हो गया, फिर एक्स के पावर में टू का कोफिशिएंट, तो एक्स के पावर में टू का कोफिशिएंट, एक्स के पावर में टू पर यहाँ पर क्या है, थ्री है, और जबकि यहाँ पर एक्स के पावर में टू वाला टर्म मौजूद नहीं है, यानी जीरो हो गया, तो थ्री प्लस जीरो प्लस, अब x के पावर में थ्री वाला देखना है, तो x के पावर में थ्री वाला ऊपर में देखते हैं, तो x के पावर में थ्री वाला मौजूद है, हाँ है, क्या है, माइनस चार है, तो यहाँ पर लिखेंगे माइनस चार, फिर प्लस, ठीक है। अब प्लस के बाद यहाँ पर देखिए x के पावर में थ्री का टर्म यहाँ पर क्या है, कुछ नहीं है, वन है, तो माइनस वन, तो प्लस इंटू माइनस तो क्या हो जाएगा, माइनस, तो यहाँ से हो गया माइनस वन, एक्स के पावर में थ्री टर्म भी हो गया, फिर x के पावर में फोर, तो x के पावर में फोर देख लेते हैं किधर है, यहाँ पे x के पावर में फोर का टर्म मौजूद नहीं है, यानी जीरो हो गया, प्लस यहाँ पर x के पावर में फोर का टर्म मौजूद है, क्या है कोएफिशिएंट फाइव है, तो फाइव लिखेंगे। हमको कहाँ तक जाना है, देखिए जहाँ तक जितना हाईएस्ट डिग्री रहेगा, जैसे हाईएस्ट डिग्री क्या है यहाँ पर फोर्थ है, तो फोर तक ही हमको चलना है इस प्रकार से। तो दो और तीन पाँच, एक्स के पावर में जीरो ऊपर में लिखते हैं तो एक्स के पावर में जीरो का वैल्यू वन, तो फाइव इंटू वन तो फाइव ही हो जाएगा, प्लस पाँच और चार नौ, और ये हुआ एक्स प्लस तीन जोड़ जीरो तो तीन x square minus four minus one minus five x cube plus five x के पावर में फोर। तो चलिए आप मिला लीजिए, फाइव फाइव मिल गया, नाइन एक्स नाइन एक्स मिल गया, थ्री एक्स, हाँ थ्री एक्स स्क्वायर है ना, ये स्क्वायर था हमने छोड़ दिया था, थ्री एक्स स्क्वायर, तो three x square three x square मिल गया, minus five x cube minus five x cube plus five x के पावर में फोर, तो प्लस फाइव एक्स के पावर में फोर। तो आपको बस केवल इसी प्रकार से वर्क करना है। तो देखिए सम वाला कंसेप्ट तो एकदम इजी है, सम एकदम इजी है, तो हमको दिक्कत कहाँ पे होगा, प्रोडक्ट में। और अभी हम लोग प्रोडक्ट सीखने वाले हैं, तो प्रोडक्ट में आपको थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है, लेकिन अगर आप देखेंगे एकदम अच्छे तरीके से तो आपका प्रोडक्ट में भी कुछ दिक्कत नहीं होगा। और प्रोडक्ट में आपको ट्रिकी कॉन्सेप्ट से बताने वाला हूँ, ट्रिकी कॉन्सेप्ट, ठीक है, ठीक है। और एक चीज यहाँ पर तो आपको समझ में आ गया, यहाँ पे हमने थोड़ा मिस्टेक कर दिया था, यहाँ पर एक्स लिख दिया था, लेकिन थ्री एक्स स्क्वायर वाला क्या है, एक ही तो है, तो ये थ्री एक्स स्क्वायर रहेगा, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग बात करते हैं प्रोडक्ट के ऊपर। तो चलिए स्टूडेंट्स अब हम लोग बात करते हैं product of two polynomials. अब हम लोग डिस्कस करेंगे product of two polynomials या फिर multiplication of two polynomials, जो बोले आप। तो जैसे हमारे पास मान लीजिए एफ ऑफ एक्स हमारा, हमारे पास एक पॉलिनोमियल है ए जीरो एक्स के पावर में zero plus a one x के पावर में one plus a two x square plus dot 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 plus a n x के पावर में एन, और हमने जी ऑफ एक्स कोई दूसरा एक पॉलिनोमियल ले लिया बी जीरो एक्स के पावर में zero plus b one x के पावर में one plus b two x के पावर में two plus dot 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 plus b n x के पावर में एन, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग इसको कॉन्सेप्ट से देख लेंगे कि क्या हमारा जो मेन कॉन्सेप्ट है, कि आप कॉन्सेप्ट से किस प्रकार से करेंगे, फिर मैं आपको ट्रिकी कॉन्सेप्ट से बताऊंगा कि आप ट्रिक की मदद से किस प्रकार से करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं हमारा जो मेन कॉन्सेप्ट है, जो हम छोटा से पढ़ते हुए आ रहे हैं, उस कॉन्सेप्ट के ऊपर पहले हम लोग बात करते हैं, फिर ट्रिकी में आपको ले चलूंगा। तो हमको क्या करना, प्रोडक्ट करना है, यानी f of x into g of x करना है।
तो यहाँ पर हमारा एफ ऑफ एक्स क्या है, ये है ए जीरो एक्स के पावर में zero plus a one x के पावर में one plus a two x के पावर में two plus dot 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 plus a n x के पावर में एन, ठीक है, इनटू जी ऑफ एक्स क्या है, ये है बी जीरो एक्स के पावर में zero plus b one x के पावर में one plus b two x के पावर में two plus dot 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 plus b n x के पावर में एन, ठीक है। कुछ नहीं करना, सिंपल आप गुना कीजिए जो आपने छोटा में पढ़ा है, ठीक है। अब जैसे आप यहाँ पर गुना करेंगे ए जीरो एक्स के पावर में जीरो, तो यहाँ पर बी जीरो एक्स के पावर में जीरो से फर्स्ट में गुना करेंगे। एक बार क्या करते हैं, एक बार इससे इसको गुना करते हैं, फिर एक बार इससे इसको गुना करते हैं, फिर एक बार इससे इसको गुना करते हैं, फिर एक बार इससे इसको गुना करते हैं। तो आप इस प्रकार से गुना कर सकते हैं। तो चलिए करते हैं, जैसे ए जीरो एक्स के पावर में जीरो को एक बार आपने इससे गुना किया, क्या इससे बी जीरो एक्स के पावर में जीरो से प्लस आपने ए जीरो एक्स के पावर में जीरो को गुना किया एक बार इससे बी वन एक्स के पावर में वन से प्लस, अब फिर ए जीरो एक्स के पावर में जीरो का आपने गुना किया किससे, इससे गुना होगा इनटू किससे, इससे बी टू एक्स का स्क्वायर से, ठीक है, प्लस फिर से ए जीरो एक्स जीरो को आपने लास्ट में लास्ट में गुना कर दिया ए जीरो एक्स के पावर में जीरो को बी एन एक्स के पावर में ए जीरो एक्स के पावर में जीरो गुना किया बी एन एक्स के पावर में एन से, ठीक है, यहाँ तक कर दिया। फिर आप इससे गुना करेंगे ए वन एक्स के पावर में एन को एक बार इससे गुना करेंगे तो बी जीरो एक्स के पावर में zero plus a one x के पावर में वन बी वन एक्स के पावर में one plus a one x into b one b two x का square plus dot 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 plus क्या है, किसे गुना कर रहे हैं, a one x b n x के पावर में एन, ठीक है। फिर से हम लोग इसी तरह से हम लोग गुना करेंगे। तो देखिए ये जो कॉन्सेप्ट आप करेंगे ना, इससे आपको बहुत ही दिक्कत होने वाला है, इससे आप बहुत ही दिक्कत हो जाएगा, आप सॉल्व नहीं कर पाएंगे। इससे तो गुना कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन बहुत ही लेंदी चल जाएगा, ठीक है, बहुत ही लेंदी जाएगा, आप कर सकते हैं। फिर आप कॉमन लीजिएगा, अब जिसमें क्या कॉमन मिलेगा आप कॉमन कर करके सॉल्व करेंगे। तो ये मेथड बहुत ही लेंदी मेथड है, इसीलिए हम लोग इस मेथड से मल्टीप्लीकेशन नहीं करेंगे। ये था हमारा कंसेप्ट, लेकिन इससे हम लोग करने वाले नहीं है, तो हम लोग किससे करेंगे, ट्रिकी मेथड से करेंगे। तो चलिए हम बात कर लेते हैं ट्रिकी मेथड के ऊपर। देखिए मैंने आपको सारा नहीं बताया, जैसे अगर मान लीजिए अगर आप देखना चाहें तो चलिए मैं अगर आपको एक एग्जांपल लेके इस कॉन्सेप्ट को समझा देता हूँ। जैसे मान लीजिए एफ ऑफ एक्स हमारे पास है टू प्लस थ्री एक्स, ठीक है, और जी ऑफ एक्स जैसे हमारे पास है मान लीजिए मान लीजिए four plus three x square, ये इस तरह का है। तो क्या करते हैं, f of x into g of x कैसे हम लोग गुना करते हैं, जैसे two plus three x into four plus three x square, क्या गुना करेंगे, दो से एक बार तो दो चौके आठ प्लस दो तीय छः एक्स स्क्वायर प्लस तीन चारे बारह एक्स प्लस तीन तीय नौ एक्स क्यूब। देखिए हमने किस प्रकार से मल्टीप्लीकेशन किया, लेकिन ये तो आपका छोटा था, दो दो टर्म था, इसीलिए आपने आसानी से कर दिया। और आपको बड़ा बड़ा टर्म दिया जाए तब आप किस प्रकार से करेंगे, तब आप नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो इसलिए हम लोग इस मेथड से नहीं करेंगे, हम लोग किस मेथड से करेंगे, ट्रिकी मेथड से करेंगे। देखिए ट्रिकी मेथड हमारे क्या कहता है, जैसे एफ ऑफ एक्स हमारा इस तरह से है, जी ऑफ एक्स हमारा इस तरह से है, तो एफ ऑफ एक्स इंटू जो जी ऑफ एक्स हो जाएगा, एफ ऑफ एक्स इंटू जो जी ऑफ एक्स हो जाएगा हमारा, मान के चलें कि इस तरह का मिलेगा, सी जीरो एक्स के पावर में zero plus C one x के पावर में one plus C two x के पावर में two plus dot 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 plus C n x के पावर में एन। मान के चलिए कि इस प्रकार से हमको मिलेगा, ठीक है, इस प्रकार से हमको मान लीजिए मिल रहा है। अब देखिए यहाँ पर, अब सोचने वाली बात क्या है कि C zero C one C two मतलब क्या हो रहा है, आपको सारा चीज समझ में आ जाएगा। अभी देखिए होयर, होयर देखिए सी जीरो, सी जीरो में आपको क्या लेना है, आप सोचिए जीरो, आपको दो टर्म है ना, मल्टीप्लाई किसका किसका हो रहा है, ए और बी का, यानी ए आई और बी जे का मल्टीप्लाई हो रहा है, ए आई और बी जे का मल्टीप्लाई हो रहा है। अगर इसको अगर हम समेशन में लिखें तो इस प्रकार से हम लोग लिख सकते हैं I plus J, I plus J बराबर एन ए आई बी जे, इस टाइप से लिखेंगे। ठीक है, इस तरह से हम लोग लिखेंगे, सी एन को इस प्रकार से लिखेंगे, सी एन बराबर ये हो जाएगा, बात समझ रही हैं, सी एन बराबर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा, सी एन बराबर समेशन आई प्लस जे बराबर एन ए आई बी जे। खैर अभी आपको ये समझने का जरूरत नहीं है, लेकिन हम लोग मल्टीप्लाई किसको कर रहे हैं, दो टर्म को, एक टर्म ए है और एक टर्म बी है, तो दो टर्म को मल्टीप्लाई कर रहे हैं। तो अब आपको देखना है, अब दो टर्म को मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो हमको क्या मिल रहा है, सी एन, यानी एन मिल रहा है, एन मिल रहा है। अब एन का एन क्या, एन मतलब क्या है कि आई प्लस जे बराबर एन है, आई प्लस जे बराबर क्या है, एन है। आई क्या है, ए यहाँ पर आई, और जे क्या है, बी, जो यहाँ पर जे है, बात समझ रहे हैं। तो आई प्लस जे बराबर एन होगा, तो यहाँ पर, यहाँ पर एन की जगह पे कितना है, जीरो है। तो बोलिए क्या क्या ऐड करने से हमारा जीरो होता है, क्या दो टर्म, दो टर्म आपको लेना है, एक आई लेना है, एक जे लेना है। तो आई और जे में क्या क्या लेंगे ताकि आपको ऐड करने से जीरो मिलेगा। तो एक ही आपका यहाँ पर पॉसिबिलिटी, यहाँ पर अगर आप जीरो लेते हैं, यहाँ पर अगर आप जीरो लेते हैं तभी हमारा जीरो बनेगा, नहीं तो कुछ भी आप ले लीजिए कभी भी जीरो नहीं मिले बनेगा। तो यहाँ पर जो सी जीरो है, सी जीरो का मतलब हो गया हमारा ए जीरो और बी जीरो, यानी यहाँ पर क्या है, ए आई बी जे है, यानी ए आई के जगह पर जीरो और बी क्या है, बी जे, यानी जे जे के जगह पर भी क्या जीरो, ठीक है। अब अगर हम बात करें सी वन, तो सी वन आप क्या लिखेंगे, तो आप सोचिए कि वन क्या क्या ऐड करने से हमारा वन होता है। आप हमेशा स्टार्टिंग कीजिएगा जीरो से। देखिए वन का बात हो रहा है ना, चलिए इधर वाला मैं मिटा देता हूं ताकि आपको सारा चीज समझ में आएगा एकदम अच्छे तरीके से। अब हमको क्या चाहिए, यहाँ पर वन चाहिए। देखिए आप हमेशा जीरो से स्टार्टिंग कीजिए ताकि एकदम अभी आपको ट्रिक समझ में आ जाएगा, सारा ट्रिक क्या खेला हो रहा है यहाँ पर। यहाँ पर हमारा है, इधर हमारा एन है, इधर आई है, इधर जे है, ठीक। ये हमारा एन है, ये हमारा आई है, ये हमारे जे है। तो यहाँ पर हमारा एन, एन हमने कितना ले लिया, यहाँ पर एन वन ले लिया, तो वन लिया एन। आप जीरो से स्टार्टिंग कीजिए, जीरो, तो जीरो में क्या ऐड करने से वन होगा, तो वन। अब जीरो को छोड़ दीजिए, जीरो सब एक आगे बढ़ जाइए, का वन, तो देखिए वन में अगर जीरो ऐड करेंगे फिर भी वन ही होगा। तो यहाँ पर दो पॉसिबिलिटी है कि अगर आप जीरो और वन को ऐड करेंगे फिर वन होगा, या फिर आप वन और जीरो को ऐड करेंगे फिर भी आपका क्या होगा, वन ही होगा।
वन के लिए हो गया। अब हम लोग देखते हैं टू के लिए। टू के लिए क्या क्या पॉसिबिलिटी बनेगा। सबसे पहले आप जीरो से स्टार्टिंग कीजिए। देखिए यहाँ पर टू है ना, तो आपको टू तक चलना है, यानी जीरो एक बार, एक बार वन, एक बार टू। जैसे अगर आप थ्री के लिए डिस्कस करेंगे तो एक बार जीरो, एक बार वन, एक बार टू, एक बार थ्री, ठीक है। फोर के लिए अगर करते हैं हम लोग, फोर के लिए तो एक बार क्या लिखते हैं, जीरो, एक बार वन, एक बार टू, एक बार थ्री, एक बार फोर, यानी जहां तक है हमको वहीं तक जाना है। जैसे वन था तो हमने जीरो वन गया, टू था तो हमने जीरो वन टू गया, थ्री था तो हमने जीरो वन टू थ्री गया, फोर है तो जीरो वन टू थ्री फोर चलेंगे। और देखिए कैसे लिखेंगे। अब टू, अब जीरो में क्या ऐड करने से टू होता है तो टू ऐड करने से, अब वन में कितना ऐड करने से टू होता है तो वन, और टू में कितना ऐड करने से टू होता है तो जीरो। यहाँ पर देखिए थ्री का मामला है तो जीरो में कितना ऐड करने से थ्री होगा थ्री, वन में कितना ऐड करने से थ्री होगा टू, टू में कितना ऐड करने से थ्री होगा तो वन, और थ्री में कितना ऐड करने से थ्री होगा तो जीरो। देखिए किस तरह से हम लोग पॉसिबिलिटी बना रहे हैं। फोर के लिए अगर बात करें तो जीरो में कितना ऐड करने से फोर होगा तो फोर, वन में कितना ऐड करने से फोर होगा तो थ्री, टू में कितना ऐड करने से फोर होगा तो टू, थ्री में कितना ऐड करने से फोर होगा तो वन, और फोर में कितना ऐड करने से फोर होगा तो जीरो। इस तरह अगर फाइव फाइव अगर फाइव के लिए हम लोग देखें तो फाइव के लिए क्या करेंगे, zero one two three four five तक चलेंगे। सिक्स के लिए देखें तो zero one two three four five six तक चलेंगे, लेकिन आपको उतना दूर तक जाना नहीं है, आपका चार तक में ही काम बन जाता है। अगर मान लीजिए अगर बाई चांस अगर फाइव अगर आपको दे दिया जाए तो फाइव के लिए आप किस प्रकार से करेंगे, देखिए फाइव के लिए भी मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। फाइव के लिए, फाइव के लिए क्या होगा, सबसे फर्स्ट जीरो, फिर वन, फिर टू, फिर थ्री, फिर फोर, फिर फाइव, आपको यहीं तक चलना है। अब जीरो है, जीरो में क्या ऐड करने से फाइव होगा तो फाइव, मतलब कुछ नहीं करना। देखिए आप जीरो से एक बार फाइव आ जाइए, फिर एक बार उल्टा में आ जाइए, five four three two one zero. बात समझ रहे हैं? जैसे आपने एक बार सीधा चला, जीरो वन टू से चला, जीरो वन टू लिखा, फिर अब उल्टा से मतलब टू वन जीरो, जैसे थ्री है तो जीरो वन टू थ्री, फिर उल्टा थ्री टू वन जीरो। यहाँ पर देखिए फोर तो जीरो वन टू थ्री फोर, फिर उल्टा फोर थ्री टू वन जीरो। बात समझ रहे हैं? यहाँ पर भी वही हाल है, फाइव है तो zero one two three four five, फिर उल्टा five four three two one zero. उसी प्रकार अगर हम सिक्स के लिए देखें तो zero one two three four five six, अब उल्टा चल जाएंगे six five four three two one zero. बात समझ रहे हैं? देखिए कितना सिंपल है। आप यहाँ से सी जीरो फाइंड कर सकते हैं, सी वन फाइंड कर सकते हैं, C two, C three, C four, C five, C six, C seven, C eight, कुछ भी फाइंड कर सकते हैं। सी सेवन या सी एट अगर फाइंड करेंगे तो किस प्रकार से फाइंड करेंगे? अगर आप सी सेवन फाइंड करते हैं तो आप क्या कीजिएगा, पहले C one, C two, C three, C four, जैसे देखिए अगर आपको सी सेवन फाइव सेवन फाइंड करना है तो सेवन के लिए क्या करेंगे, zero one two three four five six seven, फिर इधर उल्टा चल जाएंगे seven six five four three two one zero. देखिए कितना सिंपल तरीका है, कितना सिंपल तरीका है। आप इस तरीके की मदद से सारे C one, C two, C three सारे को फाइंड कर सकते हैं। तो सी जीरो हमने लिख दिया, सी वन, सी वन हमारा क्या क्या हो रहा है, जीरो वन एक, यानी ए जीरो तो बी वन, ठीक है, एक हुआ। फिर वन जीरो, वन जीरो यानी क्या, ए अगर वन हो रहा है तो बी जीरो हो रहा है, ठीक है। सी टू का अगर बात करें तो देखिए सी टू में तीन पॉसिबिलिटी बन रहा है, एक जीरो टू का यानी ए जब जीरो होगा तब बी टू होगा, ठीक है। अब वन वन का यानी ए वन बी वन, फिर क्या है टू जीरो का यानी ए टू B zero. देखिए किस प्रकार से पॉसिबिलिटी बना रहे हैं। सी टू हमने लिख लिया, अगर आपको सी थ्री लिखना है, सी थ्री कैसे लिखना है देखिए, सी थ्री में जीरो थ्री एक यानी जी ए जीरो बी थ्री, ठीक है। फिर आए क्या है वन टू यानी ए वन बी टू, ठीक है। फिर क्या है टू वन यानी क्या टू वन यानी ए टू बी वन, ठीक है। फिर क्या है थ्री जीरो यानी ए थ्री बी जीरो। बात समझने तो आपको देखिए इस प्रकार से करना है और कितना सिंपल है, आप कितने एकदम आसानी से C zero C one C two C three सारे फाइंड कर सकते हैं। बात समझ रहे हैं। तो चलिए ये है हमारा प्रोसीजर, आपको इस प्रकार से वर्क करना है। आप चाहे तो यहाँ पर सी फोर भी फाइंड कर सकते हैं। चलिए अगर हम आप बोले सर सी फोर आप फाइंड करके दिखाइए, तो मैं आपको सी फोर दिखाता हूँ फाइंड करिए किस प्रकार से सी फोर लिखना है। फोर के लिए देखें तो सी फोर, सी फोर में क्या है, एक बार जीरो और फोर है यानी A zero B four plus दूसरा क्या है वन थ्री यानी ए जब वन होगा तो बी थ्री होगा, प्लस क्या है टू टू यानी A two B two plus three one है यानी A three B one plus four zero यानी ए फोर बी जीरो। देखिए कितना सिंपल है, कितना अच्छा ट्रिक है, आप इस ट्रिक की मदद से फाइंड कर सकते हैं। टू पॉलिनोमियल का प्रोडक्ट आप आसानी से फाइंड कर सकते हैं इस ट्रिक की मदद से। और मैं इतना यकीन के साथ कह देता हूं कि आज तक आपको इस प्रकार का ट्रिक कोई भी ऑफलाइन क्लास या फिर कोई ऑनलाइन क्लास यानी कोई भी यूट्यूब में कोई भी टीचर आपको आज तक नहीं पढ़ाया था, ठीक है। तो आप इस प्रकार से ट्रिक पर वर्क करेंगे, आपको वन दे टू दे थ्री दे फोर फाइव सिक्स सेवन जितने भी टर्म आपको फाइंड करना है, यानी सी वन फाइंड करें, C two C three C four C five कुछ भी फाइंड करें, आप इस प्रकार से फाइंड कर सकते हैं। जो भी हमको फाइंड करने देगा, अगर फोर फाइंड करने देता है तो जीरो से काउंटिंग करके फोर चलेंगे और इधर हम लोग उल्टा करेंगे, जैसे zero one two three four क्या तो इधर four three two one zero करेंगे। सिक्स फाइव के लिए करेंगे तो जैसे जीरो से लेकर फाइव तक चलेंगे सीधा एक बार, और फिर एक बार फाइव से लेकर हम लोग क्या चलेंगे उल्टा चलेंगे एक बार, और एक बार हम लोग सीधा चलेंगे। इस प्रकार से हमको वर्क करना है, ठीक है। बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट है, बहुत ही अच्छा ट्रिक है। चलिए अब क्वेश्चन लेते हैं और समझते हैं कि आपको किस प्रकार से वर्क करना है। तो चलिए स्टूडेंट्स, अब हम लोग product of two polynomial से रिलेटेड एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। इसमें आपको क्या होगा, दो पॉलिनोमियल गिवन होगा और उसका आपको प्रोडक्ट करना है। जैसे हमको यहाँ पर एक पॉलिनोमियल एफ ऑफ एक्स दिया है और एक दिया है g of x. F of x हमारा है two plus five x plus three x square minus four x cube और जी ऑफ एक्स है three plus four x minus x cube plus five x के पावर में फोर। तो देखिए जो हमारा प्रोडक्ट होता है क्या होता है, f of x into g of x बराबर क्या लिखते हैं, मैंने आपको अभी थोड़ा देर पहले बताया कि लिखते हैं सी जीरो एक्स के पावर में zero plus C one x के पावर में one plus C two x के पावर में टू, इस तरह करते हम लोग जाते हैं। तो आप यहाँ पर कितना दूर तक चलेंगे, तो देखिए कैसे पता चलेगा। तो आपका जो फर्स्ट पॉलिनोमियल है इसका हाईएस्ट डिग्री देखिए कितना है, हाईएस्ट डिग्री इसका थ्री है। सेकंड पॉलिनोमियल देखिए तो इसका हाईएस्ट डिग्री कितना है, फोर है। तो फोर और थ्री को आप ऐड कर दीजिए कितना हुआ सेवन, यानी आपको चलना कहाँ तक है, सी सेवन तक चलना है। बात समझ रहे हैं कहाँ तक चलना है, सी सेवन तक। आप ऐसे भी बोल सकते हैं कि सर आप ऐसे डायरेक्ट कैसे बोल दिए, ठीक है, तो देखिए मैं आपको बताता हूँ हमको क्या करना है, गुना करना है इसका और इसका। तो देखिए टू से एक बार हम लोग सबको गुना करेंगे, फाइव एक्स से एक बार सबको करेंगे, एक बार थ्री एक्स स्क्वायर से सबको करेंगे, एक बार माइनस फोर एक्स क्यूब से सबको करेंगे। तो माइनस फोर एक्स क्यूब से एक बार इसको करेंगे, इसको करेंगे, इसको करेंगे। जब इसको करेंगे तो क्या होगा, यानी minus four x cube into five x के पावर में फोर करेंगे तो माइनस ट्वेंटी एक्स के पावर में थ्री और एक्स के पावर में फोर यानी एक्स के पावर में सेवन, यानी एक्स के पावर में सेवन तक जा रहा है, इसीलिए हम लोग क्या निकाल रहे हैं, सी सेवन फाइंड करेंगे, यानी यहाँ तक हमको चलना है। तो f of x into g of x क्या हो जाएगा, सी जीरो एक्स के पावर में zero plus c one x के पावर में one plus c two x के पावर में two plus c three x के पावर में three plus c four x के पावर में four plus c five x के पावर में five plus c six x के पावर में six plus c seven x के पावर में सेवन। चलिए सबको एक बार हम लोग यहाँ पर लिख लेते हैं। पहले हम लोग एफ ऑफ एक्स से काम करते हैं, ठीक है। आप चाहे तो डायरेक्ट कर सकते हैं। सी जीरो को हम लोग क्या बोलेंगे, एक बार लिख लीजिए, सबको एक बार लिख लीजिए, आप कोफिशिएंट सब लिख लीजिए। जैसे एफ ऑफ एक्स हमारे क्या है, two plus five x plus three x square minus four x cube, ये है। तो यहाँ पर अगर आप कोफिशिएंट देखेंगे तो ये आपका ए जीरो है, ए जीरो क्या है, टू है, ए वन आपका कितना है, फाइव है, ए टू आपका कितना है, थ्री है, और ए थ्री आपका कितना है, माइनस फोर है। उसके बाद देखिए आपको यहाँ पर क्या तक चलना है, सी सेवन तक चलना है, यानी हम लोग सेवेंथ कोफिशिएंट तक देखेंगे तो ए थ्री हो गया। अब ए फोर यानी एक्स के पावर में फोर कुछ नहीं है तो ए फोर हो गया, ए फाइव हो गया, ए सिक्स हो गया और ए सेवन हो गया। क्या हो गया, जीरो, क्योंकि इसका वेरिएबल, इसका वेरिएबल, इसका वेरिएबल और इसका वेरिएबल इस पॉलिनोमियल में मौजूद नहीं है, मौजूद नहीं है यानी जीरो हो गया। अब बात करते हैं जी ऑफ एक्स का। तो जी ऑफ एक्स हमारा यहाँ पर क्या है, ये है three plus four x minus x cube plus five x के पावर में फोर। तो आप यहाँ पर देखेंगे बी जीरो आपका दिया है थ्री, बी वन है आपका फोर, बी टू यहाँ पर नहीं है तो खैर उसको हम लोग बाद में जीरो लिख देंगे। यहाँ पर ये क्या है, बी थ्री है, बी थ्री कितना है, माइनस वन है, बी फोर कितना है, बी फोर आपका फाइव है, फिर B two, B five, B six और बी सेवन कितना है आपका, जीरो है। बात समझ रहे हैं, ठीक है। अब जैसे फर्स्ट है यहाँ पर क्या निकालना है आपको, सी जीरो निकालना है। तो चलिए एक एक करके सबको निकालते हैं हम लोग। सी जीरो, सी जीरो को हम लोग क्या बोलते हैं, ए जीरो बी जीरो। अब ए जीरो बी जीरो मतलब क्या, ए जीरो का वैल्यू है टू और बी जीरो का वैल्यू है थ्री, तो टू इंटू थ्री क्या हो जाएगा, टू इंटू थ्री बराबर सिक्स। उसी प्रकार से अगर सी वन फाइंड करेंगे तो ये होगा A zero B one plus A one B zero, ठीक है। तो ए जीरो कितना है टू और बी वन कितना है फोर, तो टू फोर जा eight plus A one B zero, A one आपका है फाइव और बी जीरो है थ्री, तो पाँच तीन पंद्रह, तो पंद्रह और आठ कितना हो गया, तेईस हो गया, ठीक है। सी जीरो सी वन हमने फाइंड कर लिया।
अब बारी आता है सी टू का। तो देखिए जैसे सी टू है, जैसे सी जीरो था तो एक टर्म लिए, सी वन था तो दो टर्म लिए, सी टू है तो तीन टर्म लेंगे। देखिए एक ए बी, फिर से और एक ए बी, फिर से और एक ए बी। टू है, जीरो से स्टार्ट होता है, ये जीरो हुआ, ये वन हुआ, ये टू हुआ, फिर एक उल्टा चलेंगे, टू हुआ, वन हुआ, जीरो हुआ। बात समझ रहे हैं? तो ए जीरो बी टू। अब जैसे कि देखिए आप यहाँ पर, यहाँ पर बी टू, बी टू वाला जो टर्म होगा उसका वैल्यू क्या होगा, जीरो होगा। तो देखिए ये बी टू वाला टर्म है तो इसका आप ऑटोमेटिकली जीरो लिख दीजिए, सोचने का भी बात नहीं है। फिर ए वन बी वन आपको फाइंड करना है, तो ए वन बी वन देखिए ये हुआ ए वन और ये हुआ बी वन, तो पाँच चौके बीस, ठीक है। अब A two B zero, A two, A two ये है थ्री और बी जीरो है आपका थ्री, तो थ्री थ्री जा नाइन, तो प्लस नाइन, तो बीस और नौ क्या हो गया, उनतीस हो गया, ठीक है। अब जैसे सी थ्री अगर आप फाइंड करेंगे सी थ्री, तो सी थ्री आपका क्या होगा, देखिए एक्चुअल में अगर इस तरह से देखा जाए थ्री, तो पहले जीरो, थ्री के लिए सी थ्री के लिए जीरो, फिर वन, फिर टू, फिर थ्री, ठीक है, फिर यहाँ पे थ्री टू वन जीरो, यानी इधर वाला, इधर वाला आपका ए है और इधर वाला आपका क्या है, बी है, यानी A zero B three, A one B two, A two B one, A three B zero, ये सब चीज़ मैं आपको सिखाया है, ठीक है। अब जैसे कि देखिए यहाँ पर जो बी टू वाला है, बी फाइव वाला, बी सिक्स और बी सेवन वाला जीरो, तो बी टू वाला बी टू, बी टू ये आपका जीरो हो जाएगा, यानी खत्म हो जाएगा पूरा पूरी। उस तरह से देख लीजिए आप, और कुछ तो खत्म नहीं होने वाला है, ए फोर से स्टार्टिंग है, नहीं और कुछ खत्म नहीं होगा, ठीक है। चलिए अब सारा चीज़ हमको लिखना है, यानी देखिए सी थ्री बराबर हमको यहाँ से क्या मिल जाएगा, अगर आप लिखें इस तरह से, अगर नहीं लिखे तो फिर भी आपका काम बन जाएगा, लेकिन लिख लेते हैं A zero B three, A zero B three plus A two B one, A two B one plus A three B zero, A three B zero. तो A zero B three, A zero B three ये हुआ ए जीरो और ये हुआ हमारा बी थ्री, तो टू इंटू माइनस वन तो minus two, minus two plus A two B one, A two B one, A two ये हुआ और बी वन, तो तीन चार बारह। अब A three B zero, A three है माइनस फोर और बी जीरो है थ्री, तो माइनस चार तीन बारह, तो माइनस बारह minus minus plus minus plus minus minus बारह हो गया। अब माइनस बारह प्लस बारह कैंसिल आउट हो जाएगा, बचेगा क्या, माइनस टू बचा केवल, ठीक है। हमने C zero, C one, C two, C three find कर लिया। अब आगे बात करते हैं, अब आगे हम लोग फाइंड करते हैं सी फोर। अब जैसे फोर है तो ये जीरो से स्टार्ट होगा, zero one two three four, four three two one zero, ये आपका ए हुआ, ये आपका बी हुआ, ठीक है। अब जैसे बी टू वाला आपका जीरो हो जाएगा, बी टू वाला आपका जीरो हो गया। उसी प्रकार से ए फोर वाला भी आपका जीरो होगा, तो ए फोर वाला भी आपका जीरो हो गया। क्या बचा, ए जीरो बी फोर, यहाँ पर सी फोर के लिए क्या बचा, A zero B four plus A one B three, A one B three plus A three B one, A three B one. चलिए सबके वैल्यू को पुट करते हैं। अब A zero B four, A zero two है और बी फोर आपका फाइव है, तो टू फाइव जा टेन हुआ। A one B three, A one five है और बी थ्री माइनस वन है, ए वन बी थ्री है ना, तो फाइव और माइनस वन मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस फाइव होगा, plus A three B one, ये हुआ ए थ्री माइनस फोर और बी वन प्लस फोर, तो minus minus plus, minus plus, minus four into four multiply कीजिए करेंगे क्या होगा माइनस सिक्सटीन, ठीक है। और माइनस फाइव और माइनस सोलह अगर ऐड करेंगे तो माइनस ट्वेंटी वन होगा, और ये प्लस टेन है तो माइनस इलेवन यहाँ से, यानी सी फोर का वैल्यू क्या मिल गया माइनस इलेवन। अगर यहाँ से हम लोग सी फाइव फाइंड करें तो सी फाइव फाइंड करेंगे वैसे ही zero one two three four five, इधर five four three two one zero. अब जैसे कि बी टू आपका ये, ये होता है, ये बी होता है, तो बी टू आपका ख़त्म, बी फाइव आपका ख़त्म और कुछ ख़त्म नहीं। अब ए वाला हम चलें तो four five six seven, A four five ख़त्म, यानी यहाँ से हमको यही दो चीज़ मिला। क्या क्या मिला अगर आप लिखेंगे तो ए वन बी फोर और ए टू बी थ्री। तो चलिए देख लेते हैं ए वन, ए वन कितना है, ए वन है five, A one B four, तो फाइव और फोर, फोर ये फोर, तो पाँच पचे पच्चीस, ठीक है। और ये प्लस है A two B three, A two ये हुआ ए टू और ये B three, A two B three, तो तीन के तीन, ये माइनस तीन, तो पच्चीस में तीन जाएगा तो क्या होगा बाईस। चलिए सी फाइव भी हमने फाइंड कर लिया। अब सी सिक्स का बारी आया तो सिक्स सिक्स के लिए भी हमारा ये ए हुआ बी हुआ जीरो एक दो तीन चार पाँच छः, और ये हो गया छः पाँच चार तीन दो एक जीरो। अब जैसे कि बी टू फाइव सिक्स चल जाएगा, बी टू बी टू गया, बी फाइव गया, बी सिक्स गया, ठीक है। अब ए वाला क्या क्या चल जाएगा, four five six, A four चल गया है, फाइव चल गया, सिक्स चल गया, यानी क्या बचा A two B four, A two B four plus A three B three, A three B three. तो A two B four, A two, A two क्या है, ए टू थ्री है, और B four, B four, B four आपका फाइव है, तो थ्री फाइव जा fifteen plus A three B three. अब ए थ्री बी थ्री ये हुआ ए थ्री, ये हुआ बी थ्री, तो माइनस फोर माइनस वन तो क्या होगा फोर होगा, तो पंद्रह और चार उन्नीस। तो हमने सी सिक्स भी फाइंड कर लिया, ठीक है। अब चलिए अब हम लोग फाइंड कर लेते हैं सी सेवन, दिख रहा है। अब हम लोग यहाँ से फाइंड करते हैं सी सेवन। अब सी सेवन ये ए हो गया, ये बी हो गया। अब सेवन है तो zero one two three four five six seven, इधर भी आपका seven six five four three two one zero, ठीक है। अब जैसे आप देख रहे हैं कि फोर फाइव सिक्स सेवन खत्म हो जाएगा, फोर फाइव सिक्स सेवन खत्म हो गया, और बी वाला क्या क्या खत्म होता है, टू फाइव सिक्स सेवन, तो बी टू चल गया है, बी फाइव सिक्स सेवन चल जाएगा, यानी केवल और केवल क्या बचा ए थ्री बी फोर, यहाँ पर क्या बचा ए थ्री बी फोर। तो ए थ्री बी फोर देख लेते हैं क्या है, A three, A three minus four और बी फोर ये फाइव हुआ, ठीक है, पाँच चौके बीस यानी माइनस बीस, माइनस बीस। तो अभी जो हमको वैल्यू मिला है सारे वैल्यू का हम लोग क्या करेंगे, पुट कर देंगे और हमारा जो फाइनल आंसर है वो आ जाएगा। तो चलिए अब हम लोग सबके वैल्यू को यहाँ पर पुट करेंगे। देखिए सिंपल है, ठीक है, मैं यहाँ आपको समझा समझा के बता रहा हूँ इसलिए वीडियो का लेंथ थोड़ा बड़ा जा रहा है, लेकिन जब आप घर में प्रैक्टिस करेंगे तो आपको कुछ भी टेंशन नहीं लगेगा, आप आसानी से ये सब सॉल्व कर सकते हैं। सी जीरो, सी जीरो का वैल्यू क्या है, सिक्स है, तो सिक्स एक्स के पावर में जीरो का वन, तो सिक्स इंटू वन तो सिक्स हो गया, प्लस सी वन देख लीजिए, सी वन है आपका तेईस, ये हो गया तेईस, ये x plus C two x square, C two, C two कहाँ है, ये है C two, twenty nine x square plus C three x के पावर में क्यू, सी थ्री क्या है माइनस टू, तो माइनस टू एक्स के पावर में cube plus C four, C four क्या है minus eleven, minus eleven x के पावर में four plus C five, C five ये है twenty two, twenty two x के पावर में five plus C six, C six आपका क्या है, C six, C six, C six ये है नाइनटीन, नाइनटीन एक्स के पावर में six plus C seven, C seven आपका क्या आया minus twenty, minus twenty x के पावर में सेवन। इसको थोड़ा सा हम लोग सेपरेट करके सिंप्लीफाई कर देते हैं, बस हमारा फाइनल आंसर आ जाएगा। ठीक है, ये सिक्स रहने देते हैं, प्लस तेईस एक्स रहने देते हैं, प्लस उनतीस x square plus minus minus two x cube plus minus minus ग्यारह एक्स के पावर में फोर प्लस बाईस एक्स के पावर में फाइव प्लस नाइनटीन एक्स के पावर में six plus minus minus twenty x के पावर में सेवन, और ये रहा आपका फाइनल आंसर। ठीक है, इजी है, आप घर में प्रैक्टिस कीजिए, आपको सारा चीज़ समझ में आ जाएगा। और अगर कहीं पर भी कोई डाउट होता है तो आप हमें कमेंट कर लीजिएगा। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।